Sushant Singh Rajput के दोस्त Yuvraj S Singh ने Bollywood की ड्रग मंडली का बड़ा खुलासा किया है। ये दोस्त खुद एक्टर रह चुके हैं और प्रोड्यूसर रह चुके हैं और इसलिए ये Bollywood को बहुत करीब से जानते हैं। और आज उन्होंने Bollywood की ड्रग मंडली और टैलेंट मैनेजमेंट कंपनियां कैसे काम करती हैं, टैलेंट के नाम पर कैसे ये ड्रग का सौदा करती हैं, कैसे ड्रग की सप्लाई की जाती है, ये सब कुछ बताया युवराज ने। आपको एक एक करके बताते हैं पांच बड़े खुलासे युवराज के। पहला खुलासा, युवराज ने बताया कि Bollywood की ड्रग पार्टियों में ड्रग की सप्लाई लड़कियों के जरिए की जाती है और वो भी ऐसी लड़कियां जो इनकी टीम में नहीं होती हैं। आपने देखा होगा ज्यादातर इनकी मैनेजर जो हैं वो लड़कियां ही हैं, चाहे वो Jaya Saha हो या कोई और। उसके अलावा दूसरा बड़ा खुलासा इन्होंने ये किया कि ये काम पिछले कई सालों से चल रहा है। जी हां, Bollywood में ड्रग पार्टियों में जो सप्लाई टैलेंट मैनेजमेंट कंपनियां कर रही हैं वो एक दो साल से नहीं बल्कि कई सालों से इस तरह की सप्लाई कर रही है। और जो KWAN का नाम आ रहा है ड्रग सप्लाई में टैलेंट मैनेजमेंट कंपनी का, उनका दावा है कि ये इकलौती ऐसी कंपनी नहीं है बल्कि पांच से सात ऐसी बड़ी कंपनियां हैं जो इसी तरह Bollywood में ड्रग पार्टियों में ड्रग सप्लाई करती है। इसके अलावा इन्होंने चौथा बड़ा खुलासा यह किया है, ये कंपनियां टैलेंट मैनेजमेंट कंपनियां Stars को खुश करने के लिए इन्हें कुछ भी सप्लाई कर देती हैं। कुछ भी मतलब कुछ भी, ड्रग के अलावा और भी बहुत कुछ और भी इलीगल चीजें ये लोग सप्लाई करते हैं Bollywood वालों को। पांचवा बड़ा खुलासा सुनिए, इन्होंने कहा कि ये टैलेंट मैनेजमेंट कंपनियां सिर्फ नाम की हैं, ये फिल्में कम और ड्रग सप्लाई और इलीगल सप्लाई ज्यादा करती हैं। जी हां, ये दावा है Yuvraj S Singh का। इन्होंने कहा कि टैलेंट मैनेजमेंट कंपनी का क्या मतलब है कि वो किसी को ड्रग दे, क्या ये ड्रग पेडलर की तरह काम कर रहे हैं? तो उन्होंने कहा हां बिल्कुल, ये पेडलर की तरह ही काम कर रहे हैं, ये ड्रग सप्लाई यहां से वहां करते हैं। और इन्होंने कहा कि एनसीबी जो इंक्वायरी कर रही है वो बिल्कुल सही चल रही है, टू the point चल रही है और बहुत जल्द और भी बड़े नाम आएंगे। अभी तो हीरोइंस के नाम आए हैं, हीरोज के नाम भी आने बाकी हैं, जिससे आपको ज्यादा हैरानी नहीं होनी चाहिए, क्यों होनी चाहिए क्योंकि हमने आपको पहले ही सतर्क कर दिया है कि Bollywood के ए लिस्टर के नाम भी अब आने वाले हैं।